laalchiaurat by doctor संगीता झा। अरे इतना तो जुर्म ना ढा, मेरा पूरा बजट बिगड़ जाएगा। Don't be so greedy please. Inu, I don't know, rakhi बंधवानी है तो पैसे तो देने पड़ेंगे भाई, नहीं तो कोई सस्ती बहन ढूंढ लो। कुछ तो रहम कर बहना। नो मीन्स नो, जल्दी बोलो बंधवाना है कि नहीं। उसके बाद मेरे बेटे ईशान ने हथियार डाल दिए। अपना हाथ आगे कर कहा, चल तू भी क्या याद करेगी, बांध राखी। ये इशू यानी ईशान और इनाया यानी इनू की राखी के दिन की नोक झोंक थी। बेटा ईशान अभी अभी इंजीनियरिंग खत्म कर कैंपस इंटरव्यू से एक बड़ी कंपनी में नौकरी कर रहा था। अभी एक साल इंटर्नशिप चलनी थी। कल ही बेचारे के हाथ पहली तनख्वाह आई थी। आज लूटने चली थी उसकी छोटी बहन। ईशान इनाया से तीन साल बड़ा था। बचपन से ही इशू अपनी बहन को बहुत प्यार करता था और उसका बहुत ख्याल भी रखता था। मुझे अभी भी याद है उसकी पॉटी तक साफ करने में मेरी मदद करता था। इनू घर पर सबसे छोटी थी और सबकी चहेती भी। कोरोना के लॉकडाउन और डर की वजह से जहां पिछले डेढ़ साल से जहां ईशान वर्क फ्रॉम होम कर रहा था, वहीं इनाया भी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर रही थी। दोनों भाई बहन आपस में लड़ते झगड़ते पर एक दूसरे पर जान भी छिड़कते थे। पहली बार राखी बंधवाने के बाद जब ईशान थोड़ा बुझासा लगा, मेरे पूछने पर फीकी हंसी हंसते हुए कहा, लुटेरी है आपकी बेटी और लालची भी लूट लिया मुझे। पूरे एक लाख रुपए अपने अकाउंट में ट्रांसफर करवा लिए कमीनी ने। कमीनी और लालची दो शब्दों ने मुझे बरसों पहले ला पटका। ठीक इसी तरह करीब पैंतीस साल पहले मैंने भी अपने भाई की इसी तरह जेब खाली की थी। भैया ना तो उदास हुए और ना ही अम्मा से इसकी शिकायत की। मेरे भैया संतोष और मैं सविता दो भाई बहन हैं। भाई संतो मुझसे इसी तरह ढाई साल बड़े थे, पर शायद मैं सभी उनकी ही बेटी थी, अम्मा पापा की कम। भैया राम भगवान की तरह आदर्श बेटे और भाई थे। रोज रात पापा का पैर दबाते थे, अम्मा के साथ कभी-कभी रोटी तक बेलवा देते थे। अगर कभी मुझे पैर दबाने कहा जाता तो मैं पापा के पैर में चुंटी काट देती। अम्मा से तो दूर भागती थी, ना जाने कौन सा काम बता दे। मेरी ये बदमाशियां पापा और भाई का मन मोह लेती।
भाई माँ को समझाता, रहने दो ना अम्मा, सभी शादी हो जाने के बाद हमें याद करेगी। भैया मेरे ड्राइवर थे, यानी कहीं भी जाना हो, बेचारे साइकिल पर पीछे बिठा मुझे छोड़ आते। अपना सारा प्रोग्राम मेरी सहूलियत के अनुसार तय करते। मेरी हर कजिन और सहेली हमारे प्रेम को देख हैरान रहती। वे अक्सर कहती, इतना प्रेम तो नीति शिक्षा की पुस्तक में ही दिखाई देता है। हर राखी और भाई दूज अपने साल भर के जमा पैसे मुझ पर बिना उफ किए लूटा देते। अम्मा मेरा उजड्डपन देख जहां गुस्सा होती वहीं पापा भाई की पीठ थपथपाते। इस तरह हम कब बड़े हो गए पता ही नहीं चला। भाई और मेरी शादी भी तय हो गई। भाई की शादी में भाभी के लिए लाई गई चीजों पर मैंने झपट्टा मार लिया और सबने फिर इसे मेरा बचपना ही माना सिवाय भाभी के, पर वो भी चुप ही रहीं, शायद पापा के लिहाज से। मैं अपने घर और भाई अपनी जिंदगी में व्यस्त हो गए। पति मोहन का ट्रांसफर भाई के शहर के पास हो गया। अब भाई और मेरे शहर में बस से बस एक रात की दूरी थी। भाई की एक प्यारी सी बिटिया और मेरा प्यारा सा इशू हमारी जिंदगी में आ गए। इशू यानी मेरा बेटा और दिशा यानी भाई की बेटी की पहली राखी थी। मैंने भाई से अपने घर आने कहा, लेकिन भाई ने मुझे बुलाया और कहा, रोमी यानी भाभी का भाई राखी बंधवाने आने वाला है, बेहतर यही होगा कि मैं ही पहुंच जाऊं। मैं पति से लड़ वहां पहुंच गई। मेरे तो दिमाग में ही ये बात नहीं थी कि बहन भी राखी में भाई को कुछ देती है। अलबत्ता मैं भतीजी दिशा में खुद को देखती थी, सो उसके लिए एक पतली सोने की चेन ले ली। भाभी से छोटे उनके चार भाई बहन थे। भाभी सबसे बड़ी थी, उनसे छोटी दो बहनें और दो भाई थे। सारे पढ़ाई कर रहे थे। सबसे छोटा भाई भाभी को बहुत प्यारा था और वो राखी की वजह से पहले से मौजूद था। मेरे सारे सामान पर भाभी से सरसरी नजर डाली और समझ गई कि मैं लगभग खाली हाथ ही आई हूँ। रात को बाथरूम जाने के लिए उठी तो भाई भाभी के कमरे से आती हुई आवाज सुनी, जिसमें बार बार तुम्हारी बहन शब्द प्रयोग हो रहा था। चुपचाप दरवाजे से कान लगा जो सुना उसने मेरे पैरों के नीचे से जमीन खिसका दी। तुम्हारी बहन तो बड़ी लालची और साथ में कमीनी भी है। मुझे नफरत है इस औरत से, तुम भी ना उसकी वकालत ना करो। उसे सिर्फ पैसों से मतलब है। याद नहीं तुम जो मेरे लिए साड़ी लाए थे शादी के पहले उसने निकालकर अपने सामान में रख ली थी।
जिसके लिए खुद अम्मा ने मुझसे माफी मांगी थी। तुम शादी के पांच साल पहले से नौकरी कर रहे थे। क्या था तुम्हारे अकाउंट में? अंडा। सब इसी कमीनी पर ही तो लुटाया है। याद करो इसने तुम्हें बाल मजदूर की तरह उपयोग किया है। साइकिल में बिठा बिठा के सहेलियों के यहाँ छोड़ते थे। तुम्हें उस घर से मिला ही क्या है? अभी भी जाते हो तो बाप के पैर दबाने लग जाते हो और तो और टूट फूट रिपेयर कराने में लग जाते हो। जो तुम्हें रेस्पेक्ट मिलता है वो मेरे यहाँ ही मिलता है। मेरी माँ सिलबट्टे में हाथ से पीस तुम्हारे लिए डोसा बनाती है। तुम्हारी माँ की मिक्सी खराब हुई तो बड़े आए हैं ठीक करवाने के बजाय नई ले दी। मेरा भाई हम तीनों के लिए कपड़े ले आया है। ये घटिया औरत, मुझे नफरत है इससे। लड़ाकू चुगलखोर, तुम भी तो बचपन से इससे नफरत करते हो, तुमने ही मुझसे बताया था, भूल गए, आज बड़ा प्यार आ रहा है। वो लगातार बोले जा रही थी। इससे आगे सुनने की हिम्मत नहीं थी। भाई जिसे मैं अपना सर्वस्व मानती थी मुझसे नफरत, वो भी बचपन से। मेरा तो पूरा बचपन एक झटके में खत्म हो गया। चुपचाप चादर मुंह पर रख सोने की कोशिश करने लगी। मेरी सिसकियों ने मेरे प्यारे इशू को जगा दिया। छोटा सा बच्चा मेरे आंसू पोंछने लगा और अपनी तोतली ज़बान में कहता है, मम्मा लोना नई इचू है ना मम्मा का प्याला बेटा। उसे छाती से चिपकाने के बाद भी खुद को इतना असहाय महसूस किया मानो अब इस दुनिया में मेरा कोई नहीं है। अम्मा पापा से ज्यादा संतो भैया को माना था। खैर जब अपना ही सोना खोटा हो तो किसी से क्या शिकायत। एक ही रात में मैं नखरीली बहन से समझदार औरत बन गई और मन से भाई और मायके से कट गई। चुपचाप सुबह भाई को राखी बांधी और उसके दिए पाँच सौ रुपए चेन के साथ इशू के हाथ से दिशा को राखी बांधने के बाद पकड़ा दिए। दोपहर को भाभी का भाई जा रहा था, मैंने फिर चुपके से फिर उनकी बातें उनके बिना जाने सुनी। भाभी ने उसे अपने सारे घर वालों के लिए ना केवल कपड़े दिए बल्कि पाँच हजार रुपए और मेरी दी हुई चेन देते हुए कहा, ये पाँच हजार से माँ के लिए मिक्सी ले देना और वो भी सुमित की ये चेन छोटी बहन के लिए भेज रही हूँ, पर हाँ सुनार से चेक करा लेना, कहीं ऐसा ना हो चांदी पर सोने की पोलिश हो। भाई शायद शर्मिंदा हो रहा था, बोला, अरे सभी सुन लेगी, धीरे बोलो। भाई गुर्राई, सुनने दो, मुझे डर है क्या? मैं तो चाहती हूँ कि सुन ले और दोबारा कभी हमारे घर ना आए।
ये बातें भाभी का भाई भी सुन रहा था पर उसने भी अपनी बहन को नहीं रोका। उसके बाद खुद से मैंने भाई के घर के दरवाजे खुद के लिए बंद कर लिए। भाई आगे बढ़ता गया, मैं पीछे छूटती गई। भाई से मुलाकात अम्मा पापा के मरने पर ही हुई। पति और बच्चों ने कभी पूछा ही नहीं कि एक रात की दूरी होने पर भी हम मामा के यहाँ क्यों नहीं जाते। मैंने अपना सारा बचपन उन 25 सालों में कैद कर लिया जो मेरी शादी के पहले के थे। मेरी सारी कहानियां यादें वहीं आकर रुक जाती थीं। आज बेटे के मुंह से लालची और कमीनी सुन मेरे वर्षों पुराने घाव ताजे हा। मुझे रोता देख फिर इशू मुझे चुप कराने आया। मुझसे कहता है, आप भी ना मॉम मुझे फ्लक ने कहा इनू को कभी रुलाना नहीं। राखी साल में एक बार आती है। मैं मामा की तरह खुदगर्ज नहीं हूँ और ना ही फ्लक मामी की तरह नीच। मेरे और इनू के बीच कोई नहीं आ सकता, आप भी नहीं। मेरा सीना अपने बेटे ईशान और उसकी मंगेतर फ्लक के लिए गर्व से चौड़ा हो गया। सालों पहले राखी को ले सीने में बनी गांठें खुद ब खुद खुल गई।